एवरीवन, सो आज मैं आपको बता रही हूँ, यहाँ पे देखिए waxing जो हम करते हैं तो मेरे, मैं बेसिकली अपने पार्लर में तीन तरह की वैक्स यूज़ करती हूँ, जो परमानेंटली मैं यूज़ करती आ रही हूँ आफ्टर ऑल ट्वेल्व ईयर, यानी बारह सालों से मैं लगातार तीन तरह की waxing का यूज़ करना स्टार्ट मैंने शुरुआत से किया था और अभी भी कर रही हूँ। बीच बीच में कंपनी चेंज हो जाती है, बट मैं फिर भी इन्हीं तीनों को यूज़ करती हूँ। और स्किन टाइप के अकॉर्डिंग, स्किन टाइप समझाने के लिए waxing के अकॉर्डिंग मैं नया वीडियो आपकी सभी के लिए लेकर आऊँगी। फ़िलहाल ये है जेल वैक्स के लिए, आपने सुना होगा ये दी बॉडी केयर का ना जेल वैक्स है। इसकी ये रैपिंग है, ये ओपन करते हुए मेरे से फट गई थी, ठीक है। और ये है उसकी वैक्स। वैक्स इस टाइप की दिखती है, जो जेल वैक्स होती है ना, इस टाइप का क्रिस्टल होता है, जैसे साबुन वगैरह आपने देखी होगी मिट्टी वाली, इस टाइप की। ये देखिए, ये है, ये क्रिस्टल होता है और इसको हमें मेल्ट करना होता है हीटर के अंदर डाल के। सो मैंने जो पहले यूजिंग के लिए रखा हुआ है ये वही वैक्स है, आप देख सकते हैं ये हार्ड है और ये भी हार्ड है, सेम यही वैक्स है। और ये मैंने हीटर में इसकी दो जो थी यहाँ पे, ये आप देख सकते हैं, ये मैंने न्यू पैक मंगवाई थी हाल फिलहाल, जो सप्लायर्स हमारे आते हैं वो दे के गए थे। और इसके दो क्रिस्टल को मैंने यूज़ किया था और उसी के ऊपर आपको वीडियो बता रही हूँ। अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न हो या कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट में मेरे को ज़रूर बताइएगा किस तरह की क्वेश्चन होंगी आपकी, तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आप यहाँ पे देख रहे हैं ये मेल्ट होता जा रहा है, ठीक है। और आप जब waxing करते हैं तो मैं तो यही आपको सजेशन दूंगी कि हमेशा आप स्पैचुला यानी स्टील की जो नाइफ़ चाकू बोलते हैं आप, वो वैक्स वाली चाकू, या फिर कई बार घरों में आप करते हैं वैक्स खुद से तो आप चम्मच की पीछे साइड की डंडी वगैरह की यूज़ कर लेते हैं। मैंने काफ़ी लोगों को देखा है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। सो वैसा आप ना करके और प्लीज़ आप इस तरह की लकड़ी की स्टिक आती है, ठीक है, वुडन स्टिक आती है, ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगी और ऑफलाइन भी मिल जाएंगी आपको, ठीक है। सो इस तरह का वुडन स्टिक का आप यूज़ करके और अपना वैक्स की करा कीजिएगा, क्योंकि जो हम चाकू वगैरह यूज़ करते हैं वो बेसिकली स्टील का होता है। मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए, ये है स्टील का स्पैचुला जो हम waxing के लिए यूज़ करते हैं। अगर आप वैक्स में जैसे ये डला हुआ है वुडन स्टिक, इसकी जगह अगर ये डाल के हम वैक्स को गर्म करेंगे तो इसके वैक्स के साथ साथ ये भी हीट हो जाएगा और हमारी स्किन के ऊपर जब लगाते हैं, अप्लाई करेंगे ना, तो ज़्यादा हीट भी, वैक्स भी हीट रहेगा और ये भी हीट रहेगा, इस वजह से हमारी स्किन को नुकसान पहुंच सकता है। बेसिकली आज मोस्टली लोग एसी के अंदर रहते हैं, तो एसी की वजह से जो हमारी स्किन होती है ना, वो स्किन में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ती है, यानी स्किन फ्लफ़ी हो जाती है, ठीक है, कलर लाइट हो जाता है, इस टाइप्स की समस्या होती है स्किन में, रेडनेस स्किन पे रहती है, ये सब एसी वगैरह के कारण होता है। लेकिन हम बदलते टाइम की वजह से हम अपनी <clears throat> रहन सहन तो नहीं बदल सकते, ठीक है, कंफर्टेबल जो हम रह सकते हैं उन चीज़ों को नहीं बदल सकते हैं, लेकिन हम इन सुविधाओं को देखते हुए भी अपनी थोड़ा सा हम आइडियाज़ आजमा के और हम अपना काम कर सकते हैं। मैंने लास्ट टाइम वुडन स्टिक इसी के अंदर छोड़ दिया था, तो ये अभी इसमें बिल्कुल जम चुका है और इसको मेल्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा।
ये होता है चम्मच, मैंने ये लिया हुआ है, मैगी वगैरह खाने वाली जो हमारे पास चम्मच होती है वो मैंने लिया हुआ है। सो, कई बार मैंने देखा है कि कई लेडीज़ें जो होती है वो घर पे वैक्स करती हैं, तो ये लगा लीजिए इस तरीके से वैक्स का यूज़ वो जब करते हैं, ठीक है। तो ये भी सेम वैसा ही होता है जैसे स्पेचुला में होता है, ये भी गर्म होता है, पकड़ने में भी इसको दिक्कत होती है क्योंकि ये हमारी waxing के लिए ये नहीं बना है। हर चीज़ के लिए अलग अलग टूल्स होते हैं और आप समझ सकते हैं ये हमारी waxing का टूल्स नहीं है और घर पे कई लोग यूज़ करते हैं तो उनकी स्किन को नुकसान पहुँचता है इस चीज़ से, ठीक है। और जेल वैक्स करने से पहले मैं दो एप्लीकेटर हैं मेरे पास, बिफोर और आफ्टर के, वो मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। सो, आपको ये बॉडी केयर का सेम waxing के साथ आप जहाँ से जेल वैक्स यूज़ करते हो, लेते हो यूज़ करने का, उनसे आप बोलिएगा, क्योंकि जेल वैक्स जो होता है इसके बिना परफेक्ट तरीके से नहीं होता है। और ये है waxing ऑयल, इसके बिना वैक्स निकलता नहीं है। आपने कई बार देखा होगा पार्लर्स में रिका वैक्स यूज़ करते हैं, वो रिका वैक्स निकलता नहीं है, ठीक है। सो उसका कारण भी सेम यही होता है। सो हम इस जेल को फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने ये हाथ पे लिया, ये जेल निकल गया है, आप देख सकते हो, और इस तरीके से हम अपने हैंड्स के ऊपर अप्लाई करेंगे, ठीक है। मैं ये जो जेल वैक्स है ये हाथ के ऊपर ही आपको यूज़ करके दिखा रही हूँ, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने ये अप्लाई कर लिया है, आप देख सकते हो स्किन साइन हो रही है इस जेल की वजह से जो मैंने अप्लाई किया हुआ है, ठीक है। अप्लाई करके जस्ट अ सेकेंड छोड़ेंगे, पाँच से सात सेकेंड जब हम छोड़ेंगे तो ये अपने आप स्किन के अंदर ना आपको यहाँ से दिख रहा होगा, इस साइड से एब्जॉर्ब होने लग गया है। ये इधर थोड़ा एक्स्ट्रा लगा है तो ये गीला है, वरना एब्जॉर्ब होना शुरू हो गया है। आप ये देख सकते हैं मेरे हाथ में ये एब्जॉर्ब हो चुका है फाइनली, ठीक है। अब उसके बाद हमारी वैक्स काफ़ी हद तक आप देख सकते हैं मेल्ट हो चुकी है, ठीक है। अब मैं अप्लाई करना स्टार्ट करूँगी और मैं नॉर्मल वैक्स में भी वुडन स्टिक ही यूज़ करती हूँ, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हर किसी का स्किन अच्छा आए और बिल्कुल परफेक्ट आए। कई सेंसिटिव होते हैं, कई लोगों के जो हाथ पैर होते हैं वो थोड़े जले होते हैं किसी इंसिडेंट की वजह से। सो इस चीज़ को ब्लेम नहीं करके चलना है, हमने अपना काम परफेक्ट तरीके से करना है और अच्छा माइंड यूज़ करना है अपने काम करते हुए। सो आपने देखा ये जेल बिल्कुल एब्जॉर्ब हो गया मेरे हाथ में, आपको शाइनिंग से लग रहा होगा इसमें मैंने जेल अप्लाई किया हुआ था। आप देख सकते हैं ये मैंने वुडन स्टिक से लिया, अगर गर्म भी होगा वैक्स, ठीक है। सो वैक्स को लेते हुए हमें ये देखिए, ये हमने वैक्स उठाया है, अब वैक्स काफ़ी गर्म है क्योंकि ये फाइनली मेल्ट हो चुका है, ठीक है। अब क्या करेंगे, जो पीछे वाला साइड है ना इसका वुडन स्टिक का, ये बिल्कुल साफ़ कर लेंगे। आप देख सकते हो बिल्कुल मैंने क्लीन कर दिया है पीछे से, ओके। और उसके बाद हम अप्लाई करेंगे। ये हमने अप्लाई किया, फिर से हम लेंगे जेल वैक्स, फिर पीछे से क्लीन करेंगे ये इस तरीके से, और आप देख सकते हैं ये मैंने अपने हाथ के ऊपर अप्लाई कर लिया है। अप्लाई करने के बाद थोड़ी ही देर में ये ये देखिए, ये जो जेल है थोड़ी ही देर में सॉलिड होना स्टार्ट हो जाएगा, यानी जमना शुरू हो जाएगा ये, ठीक है। फ्यू सेकंड छोड़ेंगे, यानी ये लगा लीजिए तीन से चार सेकंड जैसे हमने जेल अप्लाई करके छोड़ा था, ठीक उस तरीके से तीन से चार सेकंड में ये इस तरीके से आ जाएगा और इस तरीके से आप करके निकाल देंगे। आप देख सकते हैं मेरे यहाँ पे जो हाथ पे हेयर है छोटे छोटे से, यहाँ पे इस जगह पे ये फाइनली निकल चुके हैं, ठीक है। और वैक्स जब आप जेल अप्लाई करके waxing करेंगे तो ये आसानी से निकल जाएगा आपके हाथ में, ठीक है। अब आप देख सकते हैं जब मैंने निकाला तो ये मेरे इस हाथ में चिपक गया है और ये छूटेगा नहीं। इस तरीके से अगर छुड़ाने की कोशिश करेंगे कितना हो तो ये छूटेगा नहीं, ठीक है। और थोड़ा थोड़ा आपने देखा होगा यहाँ भी वैक्स थोड़ी थोड़ी सी छूट चुकी है, ठीक है। जैसा कोई भी हम वैक्स करते हैं तो सेम इसी कंडीशन में हमारा वैक्स क्या होता है, छूट जाता है हाथ के ऊपर थोड़ा सा। अब हमने जेल अप्लाई किया, इसे waxing जेल बोलते हैं और ये भी बॉडी केयर का ही है। ये प्रोडक्ट जो भी मैं यूज़ कर रही हूँ सारा बॉडी केयर का यूज़ कर रही हूँ। ये ऑयल है और हम ऑयलिंग करना स्टार्ट करेंगे। ये हाथ पे हमने ऑयल स्प्रे किया, ठीक है। वन टाइम स्प्रे करना है, ज़्यादा नहीं करना है। और जो भी waxing का हिस्सा है उन सब पे ऑयलिंग जब आप करेंगे तो जो भी आपके हाथ में वैक्स लगा होगा वो ऑटोमेटिक निकल जाएगा। जैसे आप ये देख सकते हैं मेरी उंगली पे यहाँ पे लगा हुआ जो वैक्स है वो ऑटोमेटिक छूटना स्टार्ट हो गया है, पूरी हाथ साफ हो गया है और मेरी वैक्स पूरी निकल चुकी है, ठीक है। सो बिफोर और आफ्टर आप देख सकते हैं, इन दोनों को यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। आप बॉडी केयर का अलावा कोई भी यूज़ करते हैं, ठीक है, रिका वैक्स भी करते हैं और अगर आपकी स्किन पे चिपक जाता है वो छूटता नहीं है, तब भी आपने इसी ऑयल का यूज़ करना है, waxing ऑयल का, जिसकी वजह से आपकी स्किन पर लगी हुई वैक्स पूरी तरह से उतर जाएगी। और नॉर्मल वैक्स जो हम करते हैं, नॉर्मल वाली waxing में तो आप सभी को पता ही होगा कि वो पानी से ही रिमूव हो जाता है, चाहे ठंडा पानी हो या गुनगुना पानी, नॉर्मल वैक्स अपने आप ही रिमूव हो जाता है। इस वैक्स को भी करना काफ़ी आसान है, लेकिन ये थोड़ी सी कॉस्टली, नॉर्मल waxing से थोड़ी सी कॉस्ट ज़्यादा होती है, वैसे ज़रूरत से ज़्यादा तो नहीं होती, लेकिन फिर भी थोड़ी सी कॉस्ट ज़्यादा होती है, ठीक है। इसके बाद ऑयलिंग करने के बाद आप बाद में हैंड वॉश भी कर सकते हो, ठीक है, या जिस तरीके से टॉवल वगैरह से या वाइप से साफ़ करते हो इस तरीके से हम आप साफ़ भी कर सकते हो। आप देख सकते हो मेरी हाथ किस तरह से साइन कर रही है और यहाँ पे जितने हेयर थे ये सारे रिमूव हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पे मेरे हेयर थे इस एरिया में, ये सारे रिमूव हो चुके हैं फाइनली, ठीक है। अगर कोई भी आपका कोई डाउट्स है तो मेरे को कमेंट में बताइए ज़रूर, ठीक है। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।